हेलो फ्रेंड्स, कोरोना की इस दूसरी लहर में पूरे देश में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। साथ ही कोरोना मरीजों की मेडिकल ऑक्सीजन की डिमांड भी लगातार बढ़ रही है। इसी बीच DRDO ने कोविड 19 के अगेंस्ट में अब तक की सबसे असरदायक दवा 2DG विकसित की है। 2DG means 2 deoxy D glucose. तो दोस्तों 2DG से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन डिटेल में इस वीडियो में बताई गई है, जैसे 2DG medicine का मरीजों की बॉडी पर क्या असर होता है, 2DG body में कैसे काम करती है, 2DG कैसे डेवलप हुई, इस तरह की सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में बताई गई है। तो दोस्तों, वीडियो के अंत में प्लीज़ प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें और ये वीडियो आपके लिए कितना यूजफुल है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। तो दोस्तों, DRDO 2DG medicine पे कई सालों से काम कर रहा था। इस 2DG medicine का ब्रेन ट्यूमर के इलाज के लिए और एंटी कैंसर ड्रग्स के तौर पर इसका क्लिनिकल ट्रायल चल रहा था। पर अप्रैल 2020 में पहली लहर के साथ, कोरोना वायरस की पहली लहर के साथ इस एंटी कैंसर ड्रग को एंटी कोविड ड्रग में तैयार करने का काम शुरू किया गया। इसके लिए DRDO की लैब इनमास में 2DG medicine पर काम कर रहे scientist doctor Anant Narayan Bhatt, doctor Anil Mishra और डॉक्टर सुधीर चंदाना ने हैदराबाद की फार्मास्यूटिकल्स कंपनी डॉक्टर रेड्डीज की लैब CCMB के साथ मिलकर अप्रैल 2020 से मई 2020 तक इसका लैब एक्सपेरिमेंट किया और पाया कि 2DG SARS CoV two के अगेंस्ट में बहुत ही असरदायक है। इन रिजल्ट्स के बेसिस पे DCGI और CDSCO Hyderabad ने 8 मई 2020 को 2DG की सेकेंड फेज के क्लिनिकल ट्रायल के लिए मई 2020 से अक्टूबर 2020 के बीच का समय दिया। सेकेंड फेज के क्लिनिकल ट्रायल को दो सब फेजेस में कंप्लीट किया गया, सेकेंड फेज ए और second phase B. Second phase A में सिक्स हॉस्पिटल और सेकेंड फेज बी में 2DG की डोज रेंज तय करने के लिए देश के 11 हॉस्पिटल में भर्ती 110 कोरोना मरीजों पर यह ट्रायल किया गया। ट्रायल में शामिल मरीज अन्य मरीजों की तुलना में दो से तीन दिन पहले रिकवर होना शुरू हो गए। इसके बाद DRDO ने नवंबर 2020 में एप्लीकेशन दिया 2DG के थर्ड फेज के क्लिनिकल ट्रायल के लिए, जिसको DCGI और CDSCO से दिसंबर 2020 से मार्च 2021 के बीच में कंप्लीट करने का समय दिया गया। थर्ड फेज के क्लिनिकल ट्रायल में दिल्ली, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तेलंगाना और तमिलनाडु में स्थित 27 हॉस्पिटल में भर्ती 220 कोरोना मरीजों पर यह परीक्षण किया गया। परीक्षण में 42% मरीजों को तीसरे दिन से ही मेडिकल ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ी और यह भी पाया गया कि टू डी जी का 18 साल से लेकर 65 या 70 साल तक के लोगों पर एक जैसा ही असर होता है। स्टडीज में पता चला कि सार्स कोवी टू के मल्टीप्लाई होने के लिए इन्फेक्टेड सेल्स में ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि जब कोई वायरस किसी प्रोकैरियोटिक या यूकैरियोटिक सेल्स को होस्ट बनाता है तो वायरस अपने जेनेटिक मटेरियल को होस्ट सेल में इंजेक्ट करता है। वायरल आरएनए होस्ट सेल में पहुंचने के बाद आरएनए से डीएनए बनाता है। इस प्रोसेस को रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। फिर डीएनए से एमआरएनए बना, बनाता है। इस प्रोसेस को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। एमआरएनए की मदद से होस्ट सेल में वायरल प्रोटीन्स बनते हैं। इस प्रोसेस को ट्रांसलेशन कहते हैं। वायरल प्रोटीन्स की मदद से होस्ट सेल में वायरस के अलग-अलग पार्ट्स बनते हैं। ये पार्ट्स असेंबल होके एक नया वायरस बन जाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि इन्फेक्टेड सेल्स में वायरस के नंबर्स मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं, लेकिन इस पूरे प्रोसेस में इन्फेक्टेड सेल्स को बहुत सारी एनर्जी की जरूरत होती है। इस केस में सार्स कोवी टू के केस में ये एनर्जी ग्लूकोज से मिलती है। टू डी जी मेडिसिन न सिर्फ ग्लूकोज के यूटिलाइजेशन को रोकती है, बल्कि SARS CoV two infected cells में ग्लूकोज को यूटिलाइज करने वाले एंजाइम के प्रोडक्शन को भी रोक देती है। टू डी जी मेडिसिन की खास बात यह है कि ये सिर्फ SARS CoV two infected cells में ही काम करती है, जिससे बॉडी की दूसरी सेल्स में ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन सामान्य रूप से चल रहा होता है। इससे ये पता चलता है कि जिनकी बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा होती है या जिनको डायबिटीज़ होती है, उनकी बॉडी में सार्स कोवी टू के मल्टीप्लाई होने की स्पीड ज़्यादा होगी और साथ में उनकी बॉडी में बहुत तेज़ी से फैलता भी है, जिससे बॉडी की इन्फेक्टेड सेल्स में इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट जैसे कि ग्लूकोज की डिमांड बढ़ जाती है, जिससे बॉडी के दूसरे इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स जैसे कि liver, pancreatic islet, lymphocytes, monocytes, adipocytes cells की न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं हो पाती और वो ठीक से काम नहीं कर पाते हैं। DRDO के अकॉर्डिंग टू डी जी का इस्तेमाल कोरोना के मॉडरेट और सीवियर पेशेंट के लिए किया जा सकता है। टू डी जी मेडिसिन की टू डोजेस पर डे पाँच से सात दिन तक डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग लेनी होती है। टू डी जी मेडिसिन पाउडर के फॉर्म में पाउचेस में अवेलेबल होगी, जिसको पानी में ग्लूकोज की तरह घोलकर ओरली लिया जा सकता है। DRDO का कहना है कि टू डी जी का आसानी से बड़ी मात्रा में प्रोडक्शन किया जा सकता है, क्योंकि ये एक जेनरिक मॉलिक्यूल और ग्लूकोज एनालॉग से बनी होती है।
उम्मीद है कि टू डी मेडिसिन से बहुत सारे लोगों की जान बचाई जा सकती है और कोरोना मरीजों का हॉस्पिटलाइजेशन भी कम किया जा सकता है। टू डी मेडिसिन की प्राइस को लेकर अभी निश्चित तौर पर कुछ कहा नहीं जा सकता है, पर DRDO का कहना है कि टू डी मेडिसिन की प्राइस उनके industry partner doctor Reddy's laboratories तय करेंगे। ऐसी उम्मीद की जा रही है कि टू डी मेडिसिन के पर पाउच की कॉस्ट लगभग 500 से 600 रुपये तक हो सकती है। तो दोस्तों, कोरोना होने से बचने के लिए कोरोना वैक्सीन और कोरोना होने के बाद बचने के लिए टू मेडिसिन।